नमस्कार दोस्तों, RC study में आपका स्वागत है। आज हम लोग अध्ययन करेंगे धारा घनत्व किसे कहते हैं। तो किसी चालक के प्रति एकांक अनुप्रस्थ परिच्छेद क्षेत्रफल से अभिलंबवत गुजरने वाली धारा को धारा घनत्व कहते हैं। जैसे यहाँ पर जो है ये फिगर में कोई चालक है, यहाँ पर जो है यानी चालक यह अनुप्रस्थ एक परिच्छेद क्षेत्रफल है, इसके लंबवत गुजरने वाली इसके लंबवत गुजरने वाली धारा को धारा घनत्व कहते हैं, इसके अंदर से। तो अब यहाँ पर जो है यानी यह एक सदिश राशि है जिसकी दिशा उस बिंदु पर धारा की दिशा में होती है। यह चालक के भीतर स्थित किसी बिंदु का अभिलाक्षणिक गुण है, संपूर्ण चालक का नहीं। इसे जे से प्रदर्शित करते हैं। अब जो है यदि किसी चालक के अभिलंबवत अनुप्रस्थ परिच्छेद ए हो और इसमें से गुजरने वाली लंबवत गुजरने वाली धारा आई हो तो धारा घनत्व यानी धारा घनत्व को जे से दर्शाते हैं और जे बराबर होगा आई बटा ए, यानी धारा बटा और फिर अनुप्रस्थ परिच्छेद। फिर जो है यदि किसी चालक का अनुप्रस्थ परिच्छेद विद्युत धारा की दिशा में थीटा कोण बनाता है तो परिच्छेद क्षेत्रफल ए धारा के अभिलंबवत घटक ए कास लेना होगा। जैसे यहाँ पर माना यह थोड़ा सा तिरछा हो गया है और यहाँ पर कोण बना रहा है थीटा, तब धारा घनत्व बराबर होगा यानी जे बराबर आई बटा ए कास थीटा। अब इस पूरे को इधर पक्षांतर करेंगे तो आई बराबर जे ए कास थीटा, या जब कास थीटा को हटाएंगे तो डाट लगाते हैं यानी आई बराबर जे डॉट ए। अब जो है धारा घनत्व का मात्रक, तो धारा घनत्व का मात्रक होता है एम्पियर और प्रति ए का जो है मीटर स्क्वायर। इन धारा घनत्व का मात्रक एम्पियर प्रति मीटर स्क्वायर होता है। फिर जो है इसकी बीमा यल पर पावर माइनस टू ए है तथा दिशा किसी बिंदु पर धनावेश की गति की दिशा में अर्थात विद्युत धारा की दिशा में होती है।